मध्य प्रदेश से हैं अगली कॉलर मन्जु जी स्वागत है आपका हालो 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 हान जी बोलिए मैं नमस्ते मैं जी नमस्कार मैं अन्जु बोल रही है एंपी से अन्जु जी ठीक है बताईए सवाल करिए हान जी अन्जु है आपका नाम आप टीवी मत सुनिए टीवी से सुनेंगी तो फिर अच्छे से बात नहीं होताईगी हाँ ठीक है आप सवाल कर लिजिए मैं हकीम साथ से बात करना चाहिए हूँ मैं अंजु जी बात हो रही है मैं तो आपको अंजु कह रहा हूँ इन्होंने मंजु कहा था हाँ ठीक है सर नमस्टे जैहिन सर मुझे ना पेट में बहुत सारी समस्चा है बहुत सारी प्रॉब्लम है बताईए मुझे पेट में दर्द भी होता है मरोड भी होती है और मुझे ना पेट में दर्द भी होता है मरोड भी पड़ती है गैस बहुत बंचे गैस पास नहीं होती मैं और मोचन भी बार बार लगते हैं और मोचन भी ठीक से पास नहीं होती है अच्छे ठीक है अब नी उम्र बता दीजिए अब उम्र मेरी 22 साल है ठीक है और और मुझे ना मुझे नी क्लियर नहीं होते हैं ठीक है ठीक है मैंने सुन लिया बच्चा मैं समझ गया मंजू जी आपके घर में एक इलाज है लेकिन आपको पता नहीं है ये मेथी का दाना लीजे सो ग्राम मेथी का दाना सो ग्राम और धनिये का दाना दो सो ग्राम इनको खुब बारी पाउडर बना लीजे बना लीजे ये रैश्यों से बनाना है आप इससे ज़्यादा ज़्यादा भी ले सकते हैं लेकिन सो ग्राम धनी सो ग्राम मेति का दाना दो सो ग्राम धनिया इसको पौडर बना के रखे अब इसको खाना कैसे है एक आता है नमक जैतून असली नमक जैसा दिखने वाला ये पदार्थ दुनिया में ऐसा है जो नमकीन नहीं होता और लेकिन इसे नमक जैतून कहते है या ये रसायन जैतून भी कहते है या इसको एस्टेक भी कहते है जैतून का और बारहल ये नमकीन नहीं होता और ये जो आपने मेथी और धनिये का पॉटर बना एक चमच ले और एक या दो चुटकी इसमें नमक जैतुन में लाएं, खाने से आदा घंटा पहले आप इसे खाकर पानी पीलें गरम, बस काफी एक बार या दो बार दिन में खाने से पहले आप ये करें, आपकी तीनों समस्याओं का निदान मुम्किन है. ऐसे ही हकीम सहाब की तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलिमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बुटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम सहाब के घरेलों उसकों से जादा से जादा आप फायदा उठा सकें.